नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sainik Samachar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सेना चीफ के निर्देश खत्म होंगे सेना से VIP calchar. जी हाँ दोस्तों, कुछ दिन पहले भारतीय नौसेना के एडमिरल चीफ का एक बयान आया था, उसी बयान के ऊपर आज मैं ये वीडियो आपके सामने लाया हूँ। दोस्तों, भारतीय नौसेना का एडमिरल नौसेना चीफ VIP कल्चर खत्म करना चाहते हैं। उन्होंने 30 मई को नौसेना की कमान संभाली और कुछ ही दिनों के अंदर ही उन्होंने पूरी फौज के लिए निर्देश जारी किए हैं, जो कि नौसेना के चालीस हजार जवान और 9000 अफसर के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए भी मिसाल बन सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, आज की मानसिकता वाले भारत को 21 तोपों की सलामी से बाहर आने की जरूरत है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में तो अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए, लेकिन आज इतने सालों के बाद भी तामझाम वाला सिस्टम की वजह से भारत में दो वर्ग बन गए हैं। इसकी वजह से एक वर्ग को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है जिसे VIP कहते हैं, और जो दूसरा वर्ग है उसे गुलाम, नौकर, सेवक जैसा व्यवहार किया जाता है। भारतीय नौसेना के एडमिरल करमबीर सिंह ने कहा कि जूनियर अफसर अनुशासन में रहें और अपने सीनियर का सम्मान करें, लेकिन वो खुद का गुलाम न समझें। इस तरह एडमिरल करमबीर सिंह अफसर और जवानों के बीच समानता लाने पर जोर दिया और जवान अफसर के लिए एक जैसी खाने पीने की व्यवस्था की बात कही। उन्होंने कहा कि कई बड़ी गाड़ियों वाले काफिले का तामझाम खत्म होना चाहिए। उन्होंने संदेश देना चाहा कि अफसर और जवान के रिश्तों के बीच में आने वाली रैंक उनकी दूरी नहीं बल्कि एक दूसरे के लिए सम्मान की भावना पैदा करे। दोस्तों, जवान और अफसर लड़ाई के मैदान में एक साथ मिलकर लड़ते हैं। दोस्तों, देश की सुरक्षा के लिए सेना रखना जरूरी है और सेना में सीनियर और जूनियर रखना उतना ही जरूरी है। डिसिप्लिन, अनुशासन रखना बहुत जरूरी है, तभी तो एक फौज एक संगठन के रूप में बेहतर काम करती है। लेकिन सेना में चल रही VIP कल्चर बहुत तरह की परंपराओं को बदलने की जरूरत है और शुरुआत भी हो चुकी है। अंग्रेजों ने जो गंदी सोच छोड़ करके गए थे उससे बाहर निकलने की जरूरत है, जिससे कि हमारी तीनों सेनाओं में एक समानता लाई जा सके। दोस्तों, आपकी क्या राय है इस जानकारी पर कमेंट्स बॉक्स में जाकर के अपनी राय जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।